Hello everyone, welcome to Study Cloud. BPSC exam के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे हैं। आज का सेक्शन है पॉलिटी का। पहला टॉपिक है हमारा भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था। पहला प्रश्न है, कानून संप्रभु का आदेश है, यह कथन किसका है? जॉन ऑस्टिन का। भारतीय संविधान को बनाने में कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। भारतीय संविधान को बनाने में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा, जिसमें संविधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन बहस हुई। संविधान के निर्माण में निमित्त कुल ग्यारह अधिवेशन हुए। भारतीय संविधान के अंगीकृत होने की तिथि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास है। इस समय संविधान में कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियाँ तथा बाईस भाग थे। वर्तमान में भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, बारह अनुसूचियाँ और बाईस भाग हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का सभापति चुना गया किस वर्ष में? दिसंबर 1946 में। कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर गठित संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष नामित किया गया। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष चुने गए। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन में निर्मित संविधान को संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया। अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे के अनुसार भारतीय संविधान के लागू होने की तिथि 26 जनवरी 1950 है। भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। भारतीय संविधान को अपनाया गया था संवैधानिक सभा द्वारा। संविधान सभा को संवैधानिक सलाहकार कौन थे? B N Rao. भारतीय संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई? 9 दिसंबर 1946 को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के किस या किन उपबंध को प्रभावी किया गया? इसमें ऑप्शन सी है नागरिकता, निर्वाचन और अंतरिम संसद को। संविधान सभा द्वारा संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन अपनाया गया तथा इसी दिन संविधान के कुछ प्रावधान या अनुच्छेद लागू कर दिए गए, जैसे कि नागरिकता अनुच्छेद पाँच छः सात आठ नौ, अनुच्छेद साठ, निर्वाचन अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, अनुच्छेद तीन सौ छियासठ, सड़सठ, तीन सौ उनासी, तीन सौ अस्सी, अंतरिम संसद तीन सौ अट्ठासी तथा अनुच्छेद तीन सौ इक्यानवे, बानवे व तिरानवे। अनुच्छेद तीन सौ चौरानवे के अनुसार शेष अनुच्छेद छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को प्रवृत्त होंगे। संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार पटेल। संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल को चुना गया। प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। किस अधिनियम ने इंग्लैंड में होने वाले वार्षिक परीक्षा के माध्यम से सिविल सेवकों की नियुक्ति को अनुमत किया? अठारह सौ तिरपन का जो चार्टर एक्ट था, चार्टर अधिनियम के तहत सिविल सेवा में नियुक्ति हेतु इंग्लैंड में वार्षिक परीक्षा कराने का प्रावधान आया चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के द्वारा, जिसमें उम्र सीमा अठारह से तेईस वर्ष तक रखा गया।
निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम ब्रिटिश सरकार को बंदी प्रत्यक्षीकरण को स्थगित करने का अधिकार देता था? रॉलेट एक्ट 1919। ब्रिटिश सरकार द्वारा मार्च 1919 में लाए गए रॉलेट एक्ट के द्वारा बंदी प्रत्यक्षीकरण के अधिकार पर प्रतिबंध लगा दिया गया। सरकार बिना सुनवाई के गिरफ्तार कर सकती थी। निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया? भारतीय परिषद अधिनियम 1909 में। वर्ष 1909 में भारत परिषद अधिनियम, जिसे मार्ले मिंटो सुधार कहा जाता है, उसे लाया गया। इस अधिनियम द्वारा चुनाव प्रणाली के सिद्धांत को भारत में पहली बार मान्यता मिली। गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद में पहली बार भारतीयों को प्रतिनिधित्व मिला तथा केंद्रीय एवं विधान परिषदों के सदस्यों को सीमित अधिकार भी प्रदान किए गए। इस अधिनियम ने पृथक निर्वाचन के आधार पर मुस्लिमों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया है। प्रोफेसर के सी वियर के अनुसार भारतीय संविधान है एक अर्धसंघीय संविधान। प्रोफेसर के सी वियर ने भारतीय संविधान को कठोर तथा लचीलेपन का मिश्रण कहा, अर्थात यह एक अर्धसंघात्मक संविधान है। इनमें से किसने इस विचार को व्यक्त किया कि भारतीय संविधान उतना ही संघीय है जितना इसे दोहरी राजनीति कहा जा सकता है? ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा विचार व्यक्त किया गया। प्रांतीय सरकारों का गठन निम्न में से किस अधिनियम के तहत किया गया था? 1935 के अधिनियम के तहत। प्रांतीय सरकारों का गठन भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत किया गया। इस अधिवेशन में 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां थे। इस अधिनियम की मुख्य विशेषताएं इस प्रकार हैं। यह संघ 11 ब्रिटिश प्रांतों, 6 चीफ कमिश्नर के क्षेत्रों और उन देसी रियासतों से मिलकर बनना था जो स्वेच्छा से संघ में सम्मिलित हों। प्रांतों के लिए संघ में सम्मिलित होना अनिवार्य था, किंतु देसी रियासतों के लिए यह ऐच्छिक था। इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था का अंत करके उन्हें एक स्वतंत्र और स्वशासित संवैधानिक अधिकार प्रदान किया गया। साथ ही केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना की गई। एक संघीय न्यायालय की व्यवस्था अधिनियम के द्वारा की गई। संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसलिए लिया गया क्योंकि क्योंकि इसी दिन कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया था। उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता पंडित नेहरू ने की, उसमें कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया और यह निर्णय लिया कि आज के दिन प्रतिवर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तदनुरूप कांग्रेस ने 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वतंत्रता दिवस मनाया, इसीलिए 26 जनवरी के दिन ही स्वतंत्र भारत का संविधान लागू करने का निर्णय लिया गया। भारतीय संविधान की उद्देशिका, संघ एवं राज्य क्षेत्र, भारतीय संविधान के स्रोत, अनुसूची एवं नागरिकता। आर्थिक रूप से पिछड़ों यानी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को आरक्षण देने हेतु संविधान के किन अनुच्छेदों को सम्मिलित किया गया है? अनुच्छेद पंद्रह छः और सोलह छः को। आर्थिक रूप से पिछड़ों यानी ईडब्ल्यूएस को आरक्षण देने हेतु संविधान के अनुच्छेद पंद्रह छः एवं सोलह छः के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। एक सौ तीनवें संविधान संशोधन के द्वारा ईडब्ल्यूएस को आरक्षण दिया गया। इसके अंतर्गत ईडब्ल्यूएस वर्ग को दस प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने की व्यवस्था की गई। भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह में लिखा हुआ है कानून के समक्ष समानता। ये किस देश के संविधान से लिया गया है? ये लिया गया ब्रिटेन के संविधान से।
कानून के समक्ष समानता की अवधारणा ब्रिटेन के संविधान से ली गई। यह ब्रिटिश विधि शास्त्री प्रोफेसर डायसी के विधि के शासन के समरूप है। यह एक नकारात्मक अवधारणा है। इसका तात्पर्य है समान परिस्थिति वाले व्यक्तियों के साथ विधि द्वारा दिए गए विशेषाधिकारों तथा अधिरोपित कर्तव्यों के मामलों में समान व्यवहार किया जाएगा और प्रत्येक व्यक्ति देश के साधारण विधि के अधीन होगा। संविधान का भाग अनुच्छेद 14 से 18 समता का अधिकार प्रदान करता है। भारत में यदि एक देश एक चुनाव लागू किया जाता है तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संशोधन की आवश्यकता होगी? भारत में एक देश एक चुनाव लागू करने के लिए निम्न अनुच्छेदों का संशोधन करना होगा। संसद के सदनों की अवधि अर्थात लोकसभा और राज्यसभा के बारे में अनुच्छेद तिरासी में वर्णित किया गया है। तिरासी में संविधान संशोधन करना पड़ेगा। अनुच्छेद एक सौ बहत्तर अर्थात राज्य के विधायकों के कार्यकाल में भी संशोधन करना पड़ेगा। अनुच्छेद पचासी अर्थात संसद सत्र सत्रावसान व विघटन, इसमें भी संशोधन करना पड़ेगा। अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर अर्थात राज्य के विधानमंडल के सत्र सत्रावसान व विघटन और अनुच्छेद तीन सौ छप्पन यानी राज्यों में सांविधिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में क्या उपबंध होगा, इस पर भी संशोधन करना पड़ेगा। तो अनुच्छेद तिरासी में, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर में एक से अधिक यानी ऑप्शन ई, इन सब में संशोधन की आवश्यकता होगी। दोहरी नागरिकता लक्षण है किसका? संघात्मक शासन का। दोहरी नागरिकता संघात्मक शासन का लक्षण है। अमेरिका व स्विट्जरलैंड जैसे देशों में इसे अपनाया गया। यद्यपि भारत के संविधान में संघीय व्यवस्था को अपनाया गया है, लेकिन इसमें केवल एकल नागरिकता की व्यवस्था की गई, अर्थात भारतीय नागरिकता। यहाँ राज्यों के लिए कोई पृथक नागरिकता की व्यवस्था नहीं है। जम्मू और कश्मीर राज्य के विभाजन के बाद बने किस केंद्र शासित प्रदेश की अपनी कोई विधायिका नहीं है? लद्दाख की। जम्मू और कश्मीर राज्य विभाजन के बाद बने केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख की अपनी कोई विधायिका नहीं है। केंद्र सरकार ने एक ऐतिहासिक फैसला लेते हुए संविधान से अनुच्छेद 370 को हटाने और जम्मू कश्मीर राज्य का विभाजन दो केंद्र शासित क्षेत्रों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में करने का फैसला लिया। इस संदर्भ में संसद ने जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 को पारित किया। यह विधेयक जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 के अधिकतर प्रावधान समाप्त करने, जम्मू कश्मीर विधायिका वाला केंद्र शासित प्रदेश व लद्दाख को बिना विधायिका वाला केंद्र शासित प्रदेश बनाने का प्रावधान प्रावधान किया। भारत में न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित है? कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया पे। भारत में न्यायिक प्रणाली का प्राथमिक एवं मुख्य स्रोत भारत का संविधान है। कोई विधि, कानून, नियम, उपनियम, आदेश अथवा निर्देश तभी तक विधि मान्य है जब तक वह संवैधानिक उपबंधों के अनुकूल है। इसके अलावा भारत में न्यायिक निर्वचन विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसरण में गतिशील है, अर्थात विधानमंडल द्वारा उचित प्रक्रिया के अनुपालन में निर्मित विधि को ध्यान में रखा जाता है। इसमें भावना या इच्छा को नहीं देखा जाता। संवैधानिक व्याख्या में लिखित तथ्यों के आधार पर प्रक्रिया का निर्धारण किया जाता है। मेनका गांधी बनाम भारत संघ के बाद में इसे सुस्पष्ट किया गया।
भारत के संविधान की किस अनुसूची के अधीन जनजातीय भूमि का खनन के लिए निजी पक्षकारों को अंतरण अकृत व शून्य घोषित किया जा सकता है? पांचवी अनुसूची के अधीन। भारत के संविधान की पांचवी अनुसूची में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन एवं नियंत्रण संबंधी उपबंध किए गए, जिसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों को छोड़कर अन्य राज्य आते हैं। अनुसूची पाँच अनुच्छेद दो सौ चौवालीस क या एक के भाग ख खंड पाँच दो क में उपबंध किया गया है कि इस संविधान में किसी बात के होते हुए राज्यपाल ऐसे क्षेत्र के अनुसूचित जनजातियों के सदस्यों द्वारा या उनमें भूमि के अंतरण का प्रतिषेध या निबंधन कर सकेंगे। साथ ही जनजातियों के सदस्यों को भूमि के आवंटन का विनिमयन कर सकेंगे, विनियमन। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में भारतीय भाषाओं की सूची सम्मिलित की गई? आठवें अनुसूची में। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भारतीय भाषाओं की सूची दी गई है, जो मूल संविधान में चौदह थी, वर्तमान में बाईस भाषाएँ हैं। अतः विकल्प डी सही है। इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ द्वारा सिंधी भाषा, इकहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली तथा बानवें संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को इसमें जोड़ा गया। निम्नलिखित में से संघीय शासन की एक प्रमुख विशेषता क्या है? केंद्र और राज्य अपनी शक्तियाँ संविधान से प्राप्त करते हैं। ये विशेषता है संघीय शासन के अंतर्गत केंद्र और राज्य अपनी शक्तियाँ संविधान से प्राप्त करते हैं। संघात्मक सरकार एक ऐसी प्रणाली है जिसमें केंद्रीय तथा स्थानीय सरकारें एक सामान्य प्रभुसत्ता के अधीन होती हैं। भारतीय संविधान के संघात्मक लक्षण के अंतर्गत संविधान की सर्वोच्चता, संविधान के द्वारा केंद्र सरकार और इकाइयों की सरकारों में शक्तियों का विभाजन, लिखित और कठोर संविधान तथा स्वतंत्र उच्चतम लिखित और कठोर संविधान तथा स्वतंत्र उच्चतम न्यायालय आदि शामिल है। निम्नलिखित में से क्या संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? ग्रामीण खेल इसमें नहीं है, पुस्तकालय, ईंधन, चारा, तकनीकी प्रशिक्षण है। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थानों से संबंधित उनतीस विषय लिखे गए हैं, जिसमें वाचनालय, ईंधन और चारा, तकनीकी प्रशिक्षण एवं व्यावसायिक शिक्षा आदि शामिल है। मूल संविधान में केवल आठ अनुसूचियों का उपबंध था। बाद में नौवीं अनुसूची को प्रथम संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ इक्यावन में, दसवीं अनुसूची बान बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ पचासी में, जो दल बदल से संबंधित था, उसे जोड़ा गया। उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा क्रमशः ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज तथा बारहवीं अनुसूची नगरीय प्रशासन जोड़ी गई। तिहत्तरवें संविधान अधिनियम उन्नीस सौ बानवे ग्यारह अनुसूची द्वारा कितने विषयों को पंचायत के प्रशासनिक नियंत्रण में रखा गया था? कुल उनतीस विषय को प्रशासनिक नियंत्रण में रखा गया। जानवरों के प्रति क्रूरता की रोकथाम को भारतीय संविधान की किस सूची में रखा गया है? समवर्ती सूची में।
पशुओं के प्रति क्रूरता रोकथाम अधिनियम भारतीय संसद द्वारा 1960 में पारित एक अधिनियम है, जिसका उद्देश्य पशुओं को दी जाने वाली अनावश्यक पीड़ा और कष्ट को रोकना है। संविधान की प्रस्तावना को भारत की राजनीतिक कुंडली किसने कहा? के एम मुंशी ने। के एम मुंशी का कथन है। नीचे दिए गए कूट हैं, इन कूटों का सही मिलान करें। ग्राम पंचायतों का गठन अनुच्छेद 40, समान नागरिक संहिता अनुच्छेद 44, कृषि एवं पशुपालन अनुच्छेद 48, न्यायपालिका एवं कार्यपालिका का पृथक्करण अनुच्छेद 50 और अंतर्राष्ट्रीय शांति का विकास अनुच्छेद इक्यावन। आज़ादी के बाद भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में हुआ? भाषा के आधार पर पुनर्गठन हुआ उन्नीस सौ छप्पन में। भाषाई आधार पर आंध्र प्रदेश के गठन के बाद अन्य भाषा भाषियों द्वारा अलग राज्य की मांग भी तेज हो गई, जिस पर विचार के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में न्यायमूर्ति फजल अली की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय तीन सदस्यीय, जिसमें अन्य सदस्य थे के एम पणिकर तथा हृदयनाथ कुंजरू, एक राज्य पुनर्गठन आयोग गठित किया गया। इस आयोग ने 30 दिसंबर 1955 को अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंपी। इस समिति ने राज्यों के पुनर्गठन में भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन को स्वीकार किया तथा एक राज्य एक भाषा के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया। इसी रिपोर्ट के आधार पर राज्य पुनर्गठन आयोग गठित किया गया। निम्न में से किसे भारतीय संविधान की प्रस्तावना में स्थान नहीं मिला है? सभी के लिए शिक्षा, ऐसा प्रावधान नहीं है उसमें। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सभी के लिए शिक्षा को स्थान नहीं मिला। शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद इक्कीस क के तहत मौलिक अधिकार में दिया गया है। संविधान की प्रस्तावना है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की क्षमता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी संविधान सभा में आज तारीख छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को एतद् द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। निम्न शब्दों पर विचार करें। इन सही शब्दों को विचारानुसार क्रम दीजिए। सबसे पहले इसमें क्या आता है? सार्वभौमिक, इसके बाद समाजवादी, इसके बाद धर्मनिरपेक्ष और अंत में प्रजातांत्रिक। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र के रूप में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के संबंध में कौन सा क्रम सही है? सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष जनवादी गणतंत्र। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता, क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है किससे? हम भारत के लोग शब्दों में। भारतीय संविधान में समाजवादी शब्द किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? बयालीसवें संशोधन के द्वारा जो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ, उसके द्वारा ये समाजवादी शब्द को जोड़ा गया। इसे लघु संविधान के रूप में जाना जाता है। महत्वपूर्ण संशोधन है बयालीसवां संशोधन।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस संशोधन द्वारा समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़े गए? ये जोड़े गए बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। भारत के संविधान की प्रस्तावना में निम्न में से किस एक को पहले मुख्य रूप से सम्मिलित नहीं किया गया था? किसे सम्मिलित नहीं किया गया था? समाजवाद और धर्मनिरपेक्षता को पहले सम्मिलित नहीं किया गया था, बाद में बयालीसवें संशोधन के द्वारा इसे जोड़ा गया। किस संशोधन में समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता और राष्ट्रीय एकता और अखंडता शब्द भारतीय संविधान में जोड़े गए? बयालीसवें संशोधन में। निम्न में से कौन सा भारतवर्ष को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णित करता है? संविधान की प्रस्तावना। भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? भारतीय संविधान की प्रकृति के बारे में विद्वानों का मत है। डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि भारतीय संविधान परिस्थितियों के अनुसार एकात्मक और संघात्मक हो सकता है। तो ऑप्शन ई है, उपयुक्त में से एक से अधिक एकात्मक भी हो सकता है और संघात्मक भी हो सकता है। प्रोफेसर के सी वियर के अनुसार भारतीय संविधान एक अर्धसंघीय संविधान है। एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ के वाद में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि भारतीय संविधान परिसंघीय संविधान है। उपयुक्त विवेचन से स्पष्ट है कि भारतीय संविधान की प्रकृति संघात्मक एवं एकात्मक दोनों का मिश्रण है। यह संघात्मक होते हुए एकात्मकता की ओर झुकी हुई है। एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? साधारण बहुमत चाहिए। संविधान के भाग 20 के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संसद को संविधान एवं इसकी व्याख्या में संशोधन की शक्ति प्रदान की गई। भारत में एक नया राज्य बनाया जा सकता है संसद के साधारण बहुमत से। मिलान करें। संघीय सूची, इसमें संतानवे प्रविष्टियाँ वर्तमान में सौ हैं। राज्य सूची छियासठ प्रविष्टियाँ वर्तमान में इकसठ। समवर्ती सूची सैंतालीस प्रविष्टियाँ जो कि वर्तमान में बावन है। तो ऑप्शन बी जो है हमारा सही उत्तर है। संघीय सूची में क्या आते हैं? रेल, बैंकिंग, डाकघर, बीमा, स्टॉक एक्सचेंज और वायदा बाजार, जनगणना, निगम कर आदि। राज्य सूची में लोक व्यवस्था, पुलिस, कारागार, स्थानीय शासन, कृषि, उद्योग, जल इत्यादि। और समवर्ती में वन, आर्थिक एवं सामाजिक योजना, जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन, कीमत नियंत्रण, कारखाने, विद्युत आदि। निम्न में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? शिक्षा जो है समवर्ती सूची में है। भूमि सुधार के विषयों के अंतर्गत कौन सा आता है? किसमें आता है? राज्य सूची में आता है। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती। भारतीय बैंक में धन जमा करके आपको नागरिकता नहीं मिल सकती है। नागरिकता अधिनियम 1955 के अनुसार नागरिकता प्राप्त करने के पांच शर्तें हैं। जन्म से, वंश के आधार पर, पंजीकरण द्वारा, प्राकृतिक रूप से तथा क्षेत्र समाविष्ट के आधार पर। भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध किससे है? दल बदल विरोधी कानून से। भारतीय संविधान की जिस धारा के अनुसार विधानसभा का गठन होता है वह कौन सा धारा है? धारा 170 के तहत विधानसभा के गठन का प्रावधान है। इस अनुच्छेद के अनुसार अनुच्छेद 333 के उपबंधों के अधीन रहते हुए प्रत्येक राज्य की विधानसभा उस राज्य के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने हुए 500 से अनधिक और 60 से अनुन्य सदस्यों से मिलकर बनेगी।
निम्न में से कौन भारतीय संघ का अट्ठाईसवां राज्य है? झारखंड। पंद्रह नवंबर 2000 को बिहार के दक्षिणी हिस्से को विभाजित करके झारखंड राज्य का सृजन हुआ, जो भारत का अट्ठाईसवां राज्य बना था। भारत ने सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय ढांचा, इसका विचार कहाँ से लाया? फेडरल सिस्टम कनाडा से। भारत में सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय ढांचा का विचार कनाडा से लिया गया। राज्यपाल की नियुक्ति, संघ एवं राज्य के बीच शक्ति का विभाजन, अवशिष्ट शक्ति, ये सब भी कनाडा से लिया गया। नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे मूल अधिकार, राज्य की नीति निदेशक तत्व एवं मूल कर्तव्य। Thanks for watching, keep supporting Study Cloud. Thank you.